जम्मू कश्मीर के सोपोर में केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स की पार्टी पर आतंकी हमला हुआ है। इस हमले में C R P F एक सौ उनासी बटालियन के तीन जवान जख्मी हो गए हैं, जबकि एक नागरिक की हालत गंभीर है। बताया जा रहा है कि आतंकियों ने घात लगाकर पेट्रोलिंग पार्टी पर हमला किया है। बुधवार को सुबह सी आर पी एफ की एक पार्टी पेट्रोलिंग पर निकली थी। रैबन इलाके में सी आर पी एफ की पार्टी पर फायरिंग की गई। आतंकियों की ओर से अंधाधुंध फायरिंग में तीन जवानों और एक नागरिक को गोली लगी है। चारों की हालत गंभीर है। फिलहाल सुरक्षा बलों की अतिरिक्त टुकड़ी मौके पर पहुंच गई और पूरे इलाके को घेर लिया गया। जम्मू कश्मीर पुलिस, सी आर पी एफ और सेना की ओर सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है और आतंकियों की तलाश की जा रही है। घाटी में सुरक्षा बलों ने आतंकियों के सफाये का अभियान चलाया है। इस अभियान के तहत जून के महीने में अड़तालीस आतंकी मार गिराए हैं। इस वजह से आतंकी बौखलाए हुए हैं। सी आर पी एफ पार्टी पर आतंकी हमले के बीच त्राल में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ चल रही है। सुरक्षा बलों को पुलवामा जिले के त्राल में दो से तीन आतंकियों के छिपे होने का इनपुट मिला था। इसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया। इस दौरान आतंकियों ने सुरक्षा बलों पर फायरिंग शुरू कर दी। सोमवार को आतंकवादियों ने बड़गाम स्थित सेना के पचास आर आर कैंप पर ग्रेनेड फेंका था। हालांकि ग्रेनेड कैंप पर नहीं गिरा, उससे पहले ही ईंट के एक भट्टे पर जा गिरा। घटना के तुरंत बाद सुरक्षा बल और पुलिस दल वहां पहुंचे और हालात का जायजा लिया। किसी के हताहत होने की खबर नहीं थी। सुरक्षा बलों ने इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया था। इस वीडियो में इतना ही। मैं कोमल, Punjab Kesari Delhi से। अगर आपको हमारी ये खबर जानकारीपूर्ण लगे तो हमारे Facebook page Punjab Kesari dot com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल punjab kesari dot com को सब्सक्राइब करना ना भूलें।